Hello everyone, so my name is Alok Kumar Tripathi and I am selected income tax inspector through CGL 17 batch with all India rank 17। तो जैसा कि मैंने पूरी एक सीरीज़ चला रखी थी जॉब प्रोफाइल के बारे में, तो काफ़ी लोगों के कमेंट आ रहे थे कि 2018 की जो expected final cut off after tier tier three जो हो सकती है उस पर डिस्कशन किया जाए, और काफ़ी ज़्यादा डिमांड थी। तो ठीक है, मैंने आपकी डिमांड को सुनते हुए वो वीडियो बना दी है। बट उससे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जैसे आपको लगातार आने वाले वीडियोज़ मिल सकें। वीडियो को आप लोग लाइक ज़रूर से ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है, थोड़ा मोटिवेशन सा मिलता है उससे। तो आइए हम बात करते हैं आज के फाइनल कट ऑफ क्या रह सकती है। उससे पहले कुछ बातें हैं, कुछ कैटेगरीज़ हैं जिनको हम थोड़ा सा अपने माइंड में रखते हैं। और हाँ, वीडियो को कहीं पर भी स्किप मत करिएगा, क्योंकि स्किप करोगे तो मे भी कुछ ऐसा पार्ट छूट जाए कि आपको फिर से आकर के पूरी वीडियो देखनी पड़े। इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा, चाहे आप टू एक्स मोड पर ही उसे चला लीजिएगा। पहले बात करते हैं वैकेंसीज़ की। तो फिलहाल करंट स्टेटस के हिसाब से ग्यारह हज़ार दो सौ वैकेंसियाँ हैं, और एक फैक्टर अब की बार जो आएगा, that means जो पिछली बार से लगभग तीन हज़ार वैकेंसियाँ अब की बार ज़्यादा हैं। वो आपको रीज़न पता है कि पिछली बार की जो सी जी डी ए की वैकेंसियाँ थी वो सत्रह में ना जोड़ करके अट्ठारह में जोड़ दी गई हैं, तो उसकी वजह से इधर जो वैकेंसी है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी हैं। फिर पिछली बार से कट ऑफ में अंतर क्यों रहेगा, नॉर्मलाइजेशन सत्रह में नहीं हुआ था, अट्ठारह में होगा। तीसरा फैक्टर है सीजीएल सेवनटीन के टॉपर्स। आपको पता है कि जब तक अठारह का मेंस हुआ था तो लगभग सत्रह का रिजल्ट नहीं आया हुआ था, तो सारे टॉपर्स ने एक तरीके से अठारह का भी एग्ज़ाम दिया हुआ है, तो उसको भी हम यहाँ पे इंक्लूड करेंगे। फिर बात करेंगे कट थ्रोट कंपटीशन की। ये कंपटीशन हर साल बढ़ता है, तो कुछ कट ऑफ तो उस कंपटीशन की वजह से ही बढ़ जाता है। तो इन सब बातों को कंसिडर करके ही मैंने ये जो कट ऑफ प्रिडिक्ट करी है वो करी है। थोड़ा बहुत हो सकता है कि आपको कुछ ज़्यादा लगे, कुछ कम लगे, तो उसको आप पोलाइटली प्रॉपर वर्ड्स का यूज़ करके आप कमेंट में कमेंट कर दीजिएगा। मैं आपके उस ओपिनियन को भी कंसिडर ज़रूर से ज़रूर करूँगा, ठीक है। पहले हम बात करते हैं ट्वेंटी सेवनटीन में क्या हालत रही थी। तो जो लास्ट सिलेक्शन कट ऑफ थी वो थी five twenty four point two five C B I C tax assistant की, ठीक है। फिर कुछ लोग यहाँ देखिए, मैं हर कैटेगरी को बार बार रिपीट नहीं कर सकता हूँ, तो उससे पहले आप यहाँ पे देख लीजिए कि जनरल से जो ओबीसी का डिफरेंस होता है वो दस से पंद्रह नंबर का होता है, और जो टॉप पोस्ट होती है एम ई ए इनकम टैक्स उनमें मैक्सिमम बीस नंबर तक ही जाता है। तो यू आर की जो यू आर की कट ऑफ से दस से बीस नंबर कम करके आप अपनी कट ऑफ का आइडिया लगा सकते हो। फिर वही चीज़ है कि you are category cut off से एस सी वाले पचास पचपन से साठ नंबर कम करके अपनी कट ऑफ को मान सकते हो। दैट मीन्स अगर मान लीजिए कि अगर पाँच सौ साठ है जनरल की कट ऑफ, तो एससी वाले वहाँ पे पाँच सौ से पाँच सौ पाँच के बीच अपनी कट ऑफ मान सकते हो, ठीक है, बात समझ आ रही है। और एसटी वाले अस्सी से पचासी नंबर, दैट मीन्स कि अगर किसी पोस्ट के लिए जनरल की कट ऑफ है पाँच सौ अस्सी, पाँच सौ पचासी, मैं नॉर्मली बात कर रहा हूँ, हो सकता है किसी एक में कम ज़्यादा हो, तो नॉर्मली उस पोस्ट के लिए एसटी की कट ऑफ पाँच सौ नंबर के आसपास हो सकती है, ठीक है, बात समझ आ गई। तो इस तरीके से आप, मैं यू आर की बताऊँगा तो आप अपना कैलकुलेट खुद कर लेना अगर आप O B C S C S T में आते हो तो, ठीक है। आगे चलते हैं, थोड़ा सा कैटेगरी वाइज वैकेंसियाँ भी देखते हैं, इसका भी रोल काफ़ी इंपॉर्टेंट था किसी भी कट ऑफ को प्रेडिक्ट करने में। तो यू आर की जो सीट्स हैं वो सत्तावन सौ सत्तर हैं, ठीक है। ओबीसी की उनतीस सौ तैंतीस है, एससी की सत्रह सौ तेईस है, एसटी की आठ सौ पैंतालीस है, बट वो जनरल नहीं है, यूआर है। तो सत्तावन सौ सत्तर में से लगभग कुछ वैकेंसियाँ ऐसी होंगी जो कि ओबीसी, एससी, एसटी ले जाएंगे। तो जो है हम फाइनल जो कंक्लूजन करेंगे यूआर की सीट्स के लिए वो लगभग हम इक्यावन सौ वैकेंसियाँ मानेंगे कि सत्तावन सौ सत्तर में से लगभग लगभग इक्यावन सौ बावन सौ वैकेंसियाँ ही यूआर कैटेगरीज वालों को मिलेंगी। बट उससे पहले आइए कुछ फैक्ट्स पे नज़र डाल लेते हैं कि अगर अभी आपके मार्क्स पाँच सौ छप्पन है तो आपकी लगभग ऑल इंडिया रैंक दो सौ इक्यानवे के आसपास है, जो कि कुछ डाटा सोर्सेज से पता चला है। फिर आप देखेंगे अगर आपके मार्क्स पाँच सौ चौवालीस के आसपास है तो आपकी रैंक छः सौ चौंतीस के अराउंड है। फिर अगर आपके मार्क्स पाँच सौ छः के आसपास है तो आपकी रैंक पैंतीस सौ के आसपास है। मतलब आप यहाँ पे देखिए मिनिमम आपको देखना है कि पाँच सौ छः है तो पैंतीस सौ है, इट मीन्स और वैकेंसियाँ कितनी है इक्यावन सौ, दैट मीन्स आपके पास सोलह सौ का चांस अभी और है। तो इसलिए मैं ये कह सकता हूँ कि जिनके जनरल में मार्क्स चार सौ अस्सी पचासी के ऊपर हैं, ठीक है, देखिएगा मतलब पाँच सौ पैंतीस सौ रैंक है पाँच सौ छः नंबर पे, दैट मीन्स और वैकेंसी कितनी जनरल की इक्यावन सौ, जो सिर्फ जनरल वाले ही सिलेक्ट होंगे, तो इट मीन्स यहाँ से भी तो नंबर आपके कम आएंगे ना। तो आइए उसको आगे देखते हैं कैसे इंटरप्रिटेट कर सकते हो आप कि ये मैंने लिया है कि अगर आपके जनरल में चार सौ अस्सी मार्क्स है तो आपने लिए होप रखी है, देखिए चार सौ अस्सी है तो आप सिलेक्ट होगे इस बात की गारंटी नहीं है, बट चार सौ अस्सी प्लस है और अगर आप टायर थ्री में साठ पैंसठ सत्तर नंबर तक ले आते हो, देखिए मैं जो कट ऑफ ले रहा हूँ ये मिनिमम ले रहा हूँ, कट ऑफ इससे कम जाए इस बात के चांसेस बहुत ही कम है, इससे ज़्यादा ही कट ऑफ जाएगी। तो अगर आप यूआर कैटेगरी में चार सौ अस्सी मार्क्स के ऊपर हो और टायर थ्री अगर आपका अच्छा गया, आप वहाँ पे साठ पैंसठ मार्क्स ले आओगे, मिनिमम आपको साठ तो लाना ही पड़ेगा, पाँच सौ चालीस नीचे तो कट ऑफ नहीं जाने वाली है, ठीक है। अगर आप साठ नंबर ले आते हो यूआर कैटेगरी में तो आप एक आपको टी एस एक्साइज की जॉब आपको मिल सकती है, ठीक है। और इसी के अकॉर्डिंगली आप O B C S T S T वाले अपना पंद्रह पचास साठ नंबर हिसाब से कम कर लीजिएगा, ठीक है। जैसा मैंने बोला कि ये मिनिमम कट ऑफ है, इससे कम कट ऑफ जाए इस बात के चांसेस काफ़ी कम है। और आपको पता है कि ये cut off official cut off तो है नहीं, हम मैंने सिर्फ जो डेटा अवेलेबल है इंटरनेट पे, जो आप लोगों का रिस्पांस रहता है, जो हमारा जो मेरा एक्सपीरियंस है खुद के एग्जाम्स देने सा, तो उसको लेकर के मैंने यहाँ पे बनाया है। तो ऑब्वियस ही बात है पाँच से दस मार्क्स का मार्जिनल एरर हो सकता है, ठीक है। जो मैं कट ऑफ बता रहा हूँ उसमें से पाँच से दस मार्क्स का डिफरेंस आ सकता है। आइए आगे चलते हैं। तो अब अगर हम बात करें कि मिनिमम कट ऑफ, पहले हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं छियालीस सौ ग्रेड पे के लिए। तो छियालीस सौ ग्रेड पे के लिए मेरे हिसाब से जो मिनिमम कट ऑफ रहेगी जनरल कैटेगरी के लिए वो रहने वाली है पाँच सौ सत्तर के आसपास, ठीक है। अगर आपके पाँच सौ सत्तर से ऊपर, दैट मीन्स अगर अभी आपके अगर अभी आपके पाँच सौ दस मार्क्स हैं और टायर थ्री में अगर आप साठ मार्क्स ले आते हो जो कि एक एवरेज स्कोर होता है, तो आपको आराम से एक छियालीस सौ ग्रेड पे, दैट मीन्स आपको एक्साइज इंस्पेक्टर या फिर इंस्पेक्टर ऑफ पोस्ट में से कोई ना कोई जॉब मिल जाएगी, ठीक है। तो छियालीस सौ ग्रेड पे के लिए अगर आपके, आपके पास पाँच सौ दस मार्क्स है या फिर अगर आपके पाँच सौ हैं तो टायर थ्री में आपको एक्सेप्शनल सत्तर मार्क्स मिलने चाहिए। ओबीसी के लिए लगभग पंद्रह मार्क्स कम, 555 नंबर रह सकती है ये कट ऑफ। एससी के लिए 515 रह सकती है, एसटी के लिए 490 रह सकती है। तो ये तो बात हो गई छियालीस सौ ग्रेड पे को लेकर के, जिसकी काफ़ी ज़्यादा डिमांड रहती है कि छियालीस सौ ग्रेड पे के लिए हम कितने मार्क्स लेकर के आएँ। अब ज़रा हम बात कर लेते हैं मिनिमम कट ऑफ की। तो मेरे अकॉर्डिंग जो मिनिमम कट ऑफ रहेगी सीजीएल 18 में उससे कम नहीं होगी। तो वो अगर 480 और 60 वाला लॉजिक लगाते हैं तो ये मिनिमम कट ऑफ 540, अगर आपके 540 मार्क्स आएंगे यूआर कैटेगरी में तभी आप जॉब की उम्मीद रखिएगा। और ये मिनिमम है, ये मे बी कि 545 के ऊपर भी जा सकती है, 5 नंबर ऊपर, ठीक है। बट वैकेंसियाँ ज़्यादा हैं तो हम होप करेंगे कि यूआर में 540 मार्क्स अगर आपके आते हैं तो आपको <clears throat> सॉरी आपको एक जॉब मिल जाएगी। तो उसी तरीके से ओबीसी के लिए आपको 15 नंबर आप कम कर सकते हो, 525 के अराउंड मिनिमम कट ऑफ रहेगी। और उसी तरीके से एससी वाले लगभग अपना 50-60 मार्क्स कम कर लें तो 480 के अराउंड एससी को भी जॉब मिल जाएगी। और उसमें से 20 नंबर और कम कर लें एसटी वाले 460-65 पे भी उनको जॉब मिल सकती है टैक्स असिस्टेंट एक्साइज में, ठीक है। तो I hope कि ये सारी बातें अभी तक आपको क्लियर हो चुकी होंगी, कट ऑफ का आइडिया आपको लग चुका होगा। और अकॉर्डिंगली अगर आपको अपनी मनपसंद पोस्ट मिल रही है तो आप उसी अकॉर्डिंग अपनी आगे तैयारी मत करिए, वरना आप 19 का भी पेपर अच्छे से दीजिए। फिर आगे हम बात करते हैं, देखिए मैंने यहाँ पे कोई पोस्ट वाइज कट ऑफ नहीं बनाई है क्योंकि उसमें थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगेगा, बट अगर इस वीडियो में 500 से ज़्यादा लाइक आएंगे तो मैं ट्राई करूँगा कि आपको हर पोस्ट की अलग अलग कट ऑफ बना करके दे दी जाए। फिर भी मैंने यहाँ पर ट्राई किया है इंक्लूड करने को, हाँ सॉरी, फिर भी मैंने यहाँ पे ट्राई किया है कि आपकी जो पोस्ट वाइज कट ऑफ है उसको भी यहाँ पे इंक्लूड किया जाए। तो income tax inspector के लिए कट ऑफ मैंने यहाँ पे 620 ली है। 620 लेने का रीज़न ये है कि आइए थोड़ा सा वैकेंसी में भी कि ये मिनिमम कट ऑफ है, इससे ज़्यादा ही जाएगी। आप देखेंगे कि 2017 का जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें इनकम टैक्स की कट ऑफ थी 578.75, ठीक है, सबसे ज़्यादा कट ऑफ इसी की गई थी। और जनरल की जो वैकेंसियाँ थी वो कितनी थी, 110, ठीक है। और लास्ट रैंक जिस पे आईटीआई मिला था वो थी एक सौ अट्ठानवे, लगभग ऐसी कुछ रैंक थी। दैट मीन्स आप देखो कि थोड़ा थोड़ा डबल से भी कम रैंक पे आपको आईटीआई मिलता है, डबल से भी कम रैंक पे। इसका डबल कितना होता है 220, और उतने पे भी नहीं, उससे कम वैकेंसियों पे ये चीज़ मिली है। और अब की बार वैकेंसियाँ कितनी हैं, जनरल कैटेगरी के लिए 70 वैकेंसियाँ हैं, तो इट मीन्स 140, 140 भी मैक्सिमम हो गया, इससे कम that means 125 rank all India rank पे ही जाके आपको आईटीआई मिलेगा। बट अब की बार एक इशू ये आ रहा है कि अगर आप देखोगे कि जो इंटर कमिश्नरेट ट्रांसफ़र्स होते थे, आईसीटी जो होता था इनकम टैक्स में, एक्साइज के अलावा अब यहाँ भी बंद हो चुका है। और साथ साथ में सीएसएस और दिल्ली एक्साइज, सीएसएस और दिल्ली एक्साइज की वैकेंसी अब की बार काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। तो इस वजह से हो सकता है कि जो लोग होम पोस्टिंग को प्रेफर ज़्यादा करते हैं वो अब की बार इनकम टैक्स की तरफ ना जा करके, जिनके मार्क्स कम है वो डरेंगे लेने में, क्योंकि अगर आप एक बार चेन्नई, अहमदाबाद या फिर कहीं भी जा करके फंस गए तो फिलहाल ट्रांसफ़र्स कब ओपन होंगे इसकी कोई गारंटी नहीं है, तो फिर आप वहीं पर फंसे के फंसे रह जाओगे। तो इसकी वजह से हो सकता है कि लोग अब की बार जीएसटी इंस्पेक्टर को ज़्यादा प्रेफर करें दिल्ली पोस्टिंग में। मैं टॉपर्स की बात कर रहा हूँ जिनके स्कोर काफ़ी ज़्यादा है, वो हो सकता है कि जीएसटी इंस्पेक्टर को या फिर सीएसएस को ज़्यादा प्रेफर करेंगे देन के वो आईटीआई लेकर के। अब मान लीजिए कि एक बंदा 110 रैंक पे आईटीआई पा करके वो कहाँ चला जाएगा, अहमदाबाद चला जाएगा, नागपुर चला जाएगा, यूपी का लड़का। बट अगर वो जीएसटी लेता है या फिर सीएसएस लेता है तो फिर वो दिल्ली में ही रह जाएगा। तो ठीक है, मैंने 70 के लिए बात करी थी, मैं अब की बार 70 का डबल ले लेता हूँ, 140। तो अब की बार आप 140 या फिर 150 ऑल इंडिया रैंक लाओगे तभी आप इनकम टैक्स की होप कर सकते हो। और लेकिन हाँ, एक फैक्टर मैंने यहाँ पे ये इग्नोर कर दिया 2017 के टॉपर्स का, ठीक है। तो हो सकता है कि आपको पता है कि अगर 100 जो टॉप, टॉप 100 है सीजल 18 में, उसमें से कुछ नहीं कम से कम 10 से 15 लड़का तो सीजल 17 के ही टॉपर्स हैं, तो वो अब की बार डीवी छोड़ देंगे क्योंकि वो ऑलरेडी टॉपर्स हैं, वो अपनी पोस्ट ले चुके हैं। तो मोटा मोटा ये कहूँगा कि अगर आपकी 70 वैकेंसी हैं तो आप डेढ़ सौ, डेढ़ सौ रैंक के आसपास इनकम टैक्स के होप कर सकते हो, और 150 रैंक लाने के लिए आपको 620 से ऊपर ही स्कोर करना पड़ेगा, ठीक है। अगर मे बी एक भी कोई वैकेंसी में चेंज होता है तो मैं कट ऑफ भी अपनी रिवाइज कर दूंगा, बट अभी के वैकेंसियों के हिसाब से इनकम टैक्स की कट ऑफ 620 के आसपास ही रहेगी। और उसी को कंसीडर करते हुए अगर हम डिफरेंस लेते हैं, अगर प्रीवियस ट्रेंड्स को देखते हुए, तो जीएसटी इंस्पेक्टर की कट ऑफ 585 के अराउंड रहेगी। थोड़ा सा हो सकता है कि 580 भी आ जाए, 580 के आसपास भी इसकी कट ऑफ आ सकती है, क्योंकि वैकेंसियाँ काफ़ी ज़्यादा हैं इसमें। अब की बार अगर अठारह सौ उन्नीस सौ वैकेंसियाँ हैं तो हो सकता है। और साथ साथ में अब की बार जो छियालीस सौ ग्रेड पे हैं, दैट मीन्स अगर आप देखोगे तो हज़ार वैकेंसियाँ सी एस एस की भी हैं, तो उन सब चीज़ों को इंक्लूड करते हुए छियालीस सौ ग्रेड पे की कट ऑफ थोड़ी बहुत कम जा सकती है, जो ये एक्साइज और सी एस एस और इंस्पेक्टर ऑफ पोस्ट की वैकेंसियाँ हैं। बट ऊपर की जो पोस्टें हैं, इनकम टैक्स हो गया, एम ई ए हो गया, रेलवेज़ हो गया, इनकी कट ऑफ कम जाए उस बात के चांसेस काफ़ी कम है, ठीक है। तो ये मैंने मोटा मोटा एक कट ऑफ का डिस्कशन किया है इस वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक एंड शेयर करिएगा। टिल then आप लोग पढ़ते रहिए। Bye bye and God bless you all.